नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है हमारे YouTube चैनल पे। आज फिर से मैं आप सभी के लिए class twelfth political science book number two है ये, जिसका नाम है स्वतंत्र भारत में राजनीति, और ये पहला चैप्टर है। हमने बुक वन को ऑलरेडी कंप्लीट कर लिया है, बुक वन के सारे चैप्टर को कंप्लीट कर लिया है। साथ ही साथ वन शॉर्ट वीडियो भी आ गया है जिसके अंतर्गत सिलेबस में आने वाले सभी पॉइंट्सों को बताया गया है। आज हम बात करेंगे class twelfth political science, book का नाम है स्वतंत्र भारत में राजनीति, और ये चैप्टर नंबर वन है जिसका नाम है राष्ट्र निर्माण की चुनौतियाँ, Challenges of Nation-Building. शुरुआत करते हैं इस चैप्टर के सबसे पहले पॉइंट से। सबसे पहला पॉइंट हमारा कहता है भारत की आजादी। हमारे भारत की आजादी में क्या-क्या हुआ था, इन चीजों के बारे में जानेंगे। लगभग 200 वर्षों तक अंग्रेज जो थे उनके गुलामी में भारत ने अपना समय बिताया है। आप याद रखिएगा, लगभग 200 वर्षों तक ब्रिटिश ने, अंग्रेजों ने, गोरों ने हमारे भारत देश को गुलाम बना के रखा था। और गुलामी के बाद 14 से 15 अगस्त सन 1947 की मध्य रात्रि में आधी रात को हिंदुस्तान जो है वो आजाद हो गया था, स्वतंत्र हो गया था। लेकिन इस आजादी के साथ देश की जनता को देश के विभाजन का सामना भी करना पड़ा। आपको पता है कि भारत और पाकिस्तान का यहाँ पे विभाजन भी हो गया था। संविधान सभा के विशेष सत्र में प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने भाषण दिया था, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, जिसे हम ट्रस्ट विद डेस्टिनी के नाम से जानते हैं, और ये बहुत फेमस भी हुआ था। ये आजादी के समय मध्यरात्रि को ही हमारे भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के माध्यम से दिया गया था। अब हम बात करेंगे आजादी की लड़ाई के समय दो बातों पर सबकी सहमति थी। अब वो कौन-कौन सी बातें हैं जिसमें आजादी जब हुई थी हमारे भारत में, या फिर आजादी का जो समय चल रहा था उस समय, मतलब जो दो बातें थी जिसपे सभी लोग सहमत थे, वो कौन-कौन सी बातें थी। तो सबसे पहली बातें तो है कि आजादी के बाद देश का शासन जो होगा वो लोकतांत्रिक पद्धति से चलाया जाएगा, मतलब भारत के अंदर डेमोक्रेसी को लाया जाएगा, डेमोक्रेसी शासन व्यवस्था अर्थात जनता के द्वारा शासन किया जाएगा। इस पे सभी लोग विचार अपना सहमति में दे रहे थे। दूसरा पॉइंट था, सरकार समाज के सभी वर्गों के लिए कार्य करेगी, क्योंकि भारत जो है वो विविधताओं से भरा देश था। इसमें अलग-अलग जाति, अलग-अलग धर्म, अलग-अलग संस्कृति के लोग थे और इन सभी के लिए सरकार काम करेगी, इस बातों पे सबकी सहमति बन चुकी थी। अब हम बात करेंगे नए पॉइंट के बारे में, जिसमें कह रहा है कि नए राष्ट्रों की चुनौतियाँ क्या-क्या थी। तो मुख्य तौर पर अगर हम भारत की बात करें तो भारत के सामने ना तीन प्रकार की चुनौतियाँ थी, तीन प्रकार की परेशानियाँ थी, दिक्कत थी, जिसमें पहला है एकता और अखंडता की चुनौती। भारत तो अब आजाद हो रहा था, लेकिन भारत को एक, एक सूत्र में बाँध के भी रखना था, तो ये एकता और अखंडता की चुनौती जो थी वो सबसे बड़ी चुनौती और इंपॉर्टेंट था, इसलिए इसे एक नंबर पे रखा गया है।
दूसरा है लोकतंत्र की स्थापना, क्योंकि आज तक तो भारत या तो राजा के शासन के अंतर अंतर्गत काम किया था या रहा था, इसके बाद वो अंग्रेज का गुलाम हो गया। पहली बार भारत के अंदर लोकतंत्र की स्थापना होने जा रही थी, डेमोक्रेसी की स्थापना होने जा रही थी, तो ये भी एक चुनौती के रूप में ही देखा जा रहा था कि क्या लोकतंत्र की व्यवस्था हमारे भारत देश के अंदर सही से चलेगी या नहीं चलेगी, लोग इसे एक्सेप्ट करेंगे या नहीं करेंगे। तो ये दूसरी चुनौती थी। हमारा तीसरा चुनौती है समानता पर आधारित विकास। भारत के अंदर रहने वाले सभी नागरिकों को, सभी लोगों को एक समान अधिकार प्राप्त हो, ये भी एक चुनौती के लिए जाना जाता था, ये भी एक चुनौती ही था। तो ये जो तीन चुनौती थी वो महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा कहता है एकता एवं अखंडता की चुनौती। भारत अपने आकार और विविधता में किसी महादेश के बराबर था, क्योंकि भारत की जनसंख्या जो थी अन्य देशों की तुलना में बहुत ज्यादा था। यहाँ अलग-अलग प्रकार के भाषा बोलने वाले लोग थे, अलग-अलग प्रकार के संस्कृति को मानने वाले लोग थे, अलग-अलग प्रकार के धर्मों के लोग थे, अनुयायी रहते थे। सभी को एकजुट करने की चुनौती सबसे बड़ी चुनौती थी, इसीलिए इसे हम सबसे नंबर वन पे देखते हैं कि एकता और अखंडता की चुनौती। वहीं पे दूसरे चुनौती की अगर हम बात कर लें तो वो है लोकतंत्र की स्थापना। भारत ने संसदीय शासन पर आधारित प्रतिनिधित्व मूलक लोकतंत्र को अपनाया था, मतलब जनता के द्वारा चुने गए प्रतिनिधि ही हमारे भारत के अंदर सरकार का निर्माण कराएँगे, इस प्रकार के स्थापना को यहाँ पे लिया जा रहा था। भारतीय संविधान में प्रत्येक नागरिक को मौलिक अधिकार और मतदान का अधिकार दिया गया, मतलब वोट डालने का अधिकार सभी नागरिकों को दिया गया। साथ ही साथ मौलिक अधिकार मतलब वो अधिकार जिसे हम फंडामेंटल राइट्स भी कहते हैं, जिसे किसी भी प्रकार के कानून और नियमों के द्वारा बदला नहीं जा सकता है, ये सारी चीजें भारत के आम नागरिकों को हमारे लोकतंत्र की स्थापना के दौरान प्राप्त हुआ था। तीसरा पॉइंट हमारा कहता है समानता पर आधारित विकास। ऐसा विकास जिससे संपूर्ण समाज का कल्याण हो, जिससे पूरा समाज लाभान्वित हो, न कि केवल एक वर्ग, अर्थात सभी को साथ में लेके चल के समानता के साथ देखते हुए सभी के साथ समान व्यवहार करना, समान अधिकार देना, सामाजिक रूप से वंचित वर्गों को भी शामिल करना, धार्मिक स्वतंत्रता देना, संस्कृति और अल्पसंख्यक समुच्चयों को विशेष सुरक्षा दिया जाए, ये समानता पर आधारित विकास को लेके अपनाया गया था। नेक्स्ट पॉइंट हमारा कहता है द्विराष्ट्र सिद्धांत क्या है, टू नेशन थ्योरी। इस सिद्धांत के अनुसार भारत किसी एक कौम का नहीं बल्कि हिंदू मुस्लिम मतलब दोनों के बराबर का देश है। यहाँ पे मतलब हिंदू भी रहते हैं, मुस्लिम भी रहते हैं। ये देश जो है भारत, ये दोनों के लिए बराबर है।
इसमें हिंदू भी रह सकते हैं, मुस्लिम भी रह सकते हैं। इसी कारण मुस्लिम लीग ने मुसलमानों के लिए एक अलग देश यानी पाकिस्तान की मांग की थी। तो आपको पता है पहले भी भारत में हिंदू मुस्लिम रहते थे और आज भी भारत में हिंदू मुस्लिम रहते हैं। इसलिए लिए आज भी कई सारे हिंदू यही मांग करते हैं कि जब मुस्लिम लीग को लगा था कि मुसलमान यहाँ पे सुरक्षित नहीं है तो मुसलमानों के लिए एक अलग देश पाकिस्तान दे दिया जाए, तो ऐसे में आज हमारे भारत में मुसलमान क्या कर रहे हैं? ये क्वेश्चन कई बार आपने न्यूज चैनलों के माध्यम से उठते हुए देखा होगा। अब हम बात करेंगे भारत का विभाजन के बारे में, पार्टीशन ऑफ इंडिया के बारे में। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रहेगा, आपको इस चैप्टर में पढ़ना पड़ेगा। मुस्लिम लीग ने द्विराष्ट्र सिद्धांत को अपनाने के लिए तर्क दिया था। किसने दिया था? मुस्लिम लीग ने दिया था। भारत किसी एक कौम का नहीं अपितु हिंदू और मुसलमान दोनों के लिए यह एक देश माना जाता है और इसी कारण मुस्लिम लीग ने मुसलमानों के लिए एक अलग देश यानी कि पाकिस्तान की मांग की थी। भारत के विभाजन का आधार जो था वो धार्मिक बहुसंख्या को बनाया, मतलब जिस धर्म की जनसंख्या ज्यादा है उसके हिसाब से एक देश का निर्माण किया जाना था। इसलिए मुस्लिम लीग ने मुसलमानों के लिए पाकिस्तान का डिमांड किया था और इसी कारण से हमारा भारत जो है वो दो भागों में बट भी गया था, एक तरफ हिंदुस्तान और दूसरी तरफ पाकिस्तान। पहला पॉइंट इसमें कह रहा है मुसलमानों की जनसंख्या के आधार पर पाकिस्तान में दो इलाके शामिल हुए, जिसमें पश्चिमी पाकिस्तान और पूर्वी पाकिस्तान। इन सभी चैप्टरों के बारे में हमने पहले वाले बुक में पढ़ाई किया है, जिसमें पूर्वी पाकिस्तान को ही हम बांग्लादेश के नाम से भी जानते हैं। इनके मध्य में भारतीय भूभाग का बड़ा विस्तार रहेगा। ये ऐसा किया गया कि जो पाकिस्तान का निर्माण किया गया उस पाकिस्तान में एक तरफ तो पश्चिमी पाकिस्तान था, दूसरी तरफ पूर्वी पाकिस्तान था और इसके बीच मध्य में भारतीय भूभाग का बड़ा विस्तार रहेगा। दूसरा पॉइंट हमारा यही है कि मुस्लिम बहुल प्रत्येक इलाका पाकिस्तान में जाने को राजी नहीं था। भारत के अंदर जितने भी मुसलमान थे वो पाकिस्तान में जाने के लिए राजी नहीं थे, लेकिन आपको शुरुआत से पता है कि मुस्लिम धर्म के समुदाय में किस तरह के अल्फाजों का उपयोग किया जाता है, किस प्रकार से नियम कानूनों का उपयोग किया जाता है। पश्चिमोत्तर सीमा प्रांत के नेता खान अब्दुल गफ्फार खान, जिन्हें सीमांत गांधी के नाम से भी जाना जाता है, वो द्विराष्ट्र सिद्धांत के एकदम खिलाफ थे। वो वो विभाजन ही नहीं चाहते थे, वो भारत और पाकिस्तान का विभाजन नहीं चाह रहे थे। ब्रिटिश इंडिया के मुस्लिम बहुल प्रांत पंजाब और बंगाल के अनेक हिस्से बहुसंख्यक गैर मुस्लिम आबादी वाले थे। ऐसे में इन प्रांतों का बंटवारा धार्मिक बहुसंख्या के आधार पर जिले या उनके निचले स्तर से प्रशासनिक हलकों को आधार पर बनाकर किया गया। अब देखिए यहाँ पे क्या हुआ, ब्रिटिश तो उस समय थे ही, उन्होंने भी इनको बहुत आग लगाया। अपने देश भारत को बंटवारा होने में मुस्लिम मुस्लिम के अलावा ब्रिटिशों का भी बहुत बड़ा हाथ है, क्योंकि उन्होंने धर्म के आधार पर भारत को दो अलग-अलग भागों में बांट दिया। और कैसे बांटा? तो जहां पे धार्मिक बहुसंख्या ज्यादा थी उनके जिले और उनके निचले स्तर के प्रशासनिक स्तर को आधार बनाकर, बेस बनाकर उन्हें पाकिस्तान में मिला दिया गया। भारत विभाजन केवल धर्म के आधार पर हुआ था, इसलिए दोनों ओर के जो अल्पसंख्यक थे, मतलब जिनकी संख्या सबसे कम थी, वो बड़े असमंजस में थे कि अब वो कहाँ जाए। आप सोच लो ना, जो व्यक्ति लंबे समय से किसी एक स्थान पे रहता आ रहा हो, अब उसे वह स्थान छोड़ के वापस जाना पड़े तो वो क्या करेगा, उसका क्या होगा? वह कल मतलब कि पाकिस्तान के नागरिक होंगे या भारत के नागरिक होंगे, वह इस बात को भी सोच के बड़े हैरान थे कि वो तो अब यहाँ से वहां जा रहे हैं, वहां वाले यहाँ आ रहे हैं, तो उन्हें नागरिकता कौन देगा, वो कहाँ के निवासी कहलाएंगे। तो ये सारी पॉइंट्स जो हैं वो आपको भारत के विभाजन के समय में पढ़ना इंपॉर्टेंट है। अब हम बात करेंगे विभाजन की समस्या के बारे में कि विभाजन के समय में किस-किस प्रकार की समस्याएं उत्पन्न हुई। तो भारत विभाजन की योजना में यह नहीं कहा गया कि दोनों भागों से अल्पसंख्यकों का विस्थापन भी होगा। विभाजन से पहले दोनों देशों के बंटने वाले इलाकों में हिंदू और मुस्लिम दंगे भड़क उठे। हिंदू और मुस्लिम एक दूसरे को काटने लगे, मुसलमान लोग हिंदुओं के साथ बदतमीजी करने लगे, बेरहमी करने लगे। पश्चिमी पंजाब में रहने वाले अल्पसंख्यक गैर मुस्लिम, जो मुसलमान नहीं थे, जो हिंदू थे, सिख थे, उन्हें अपना घर बार, जमीन जायदाद सब छोड़कर जान बचाने के लिए वहां से पूर्वी पंजाब या भारत आना पड़ा। मुसलमानों ने उनके साथ ज्यादती करना शुरू कर दिया और इस प्रकार मुसलमानों को भी यहां से पाकिस्तान जाना पड़ा। नेक्स्ट पॉइंट हमारा कहता है विभाजन की प्रक्रिया में भारत की भूमि का ही बंटवारा नहीं हुआ, बल्कि भारत की संपदा का भी बंटवारा हो गया। ये बंटवारा सिर्फ जमीन का नहीं था, ये संस्कृति का बंटवारा था, विश्वास का बंटवारा था, संपदा का बंटवारा था। आजादी एवं विभाजन के कारण भारत को विरासत के रूप में शरणार्थियों के पुनर्वास की समस्या मिली। हमारे भारत देश का जब बंटवारा हुआ तो क्या हुआ, जो पाकिस्तान में अल्पसंख्यक थे उन्हें मार मार के भारत भगा दिया गया, या तो उन्हें जान से मार दिया गया या फिर वो जान बचा के भारत आ गए। लेकिन भारत के अच्छे विचार और गांधी के अच्छे नियम कानून के कारण आज भी भारत देश में मुसलमानों को बराबर का हिस्सेदारी प्राप्त है, उन्हें किसी भी प्रकार का कष्ट नहीं दिया जाता, क्योंकि यह देश जितना हिंदुओं का है उतना ही मुसलमानों का है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा कहता है लोगों के पुनर्वास को बड़े ही संयम ढंग से व्यवहारिक रूप प्रदान किया गया। शरणार्थियों को यहाँ पे रोका गया, उनके लिए पुनर्वास मंत्रालय बनाया गया, घर बनाई गई, जमीनें दी गई, उन्हें रोजगार दिया गया। तो ये सारे पॉइंट्स जो हैं वो विभाजन की समस्या के रूप में देखा जाता है।
अब हम बात करेंगे विभाजन के परिणाम के बारे में। जब भारत और पाकिस्तान का विभाजन हो गया, उसके बाद क्या-क्या परिणाम देखने को मिला। तो सबसे पहला पॉइंट हमारा कहता है लोगों को मजबूरन अपना घर छोड़कर सीमा पार जाना पड़ा, चाहे वो भारत के लोग हों या फिर वो पाकिस्तान के लोग हों। पाकिस्तान में अल्पसंख्यक थे, उन्हें भारत आना पड़ा, और जो भारत के अल्पसंख्यक थे उन्हें कुछ लोगों को पाकिस्तान जाना पड़ा, लेकिन ज्यादातर लोग भारत में ही रहना पसंद कर रहे थे, इसलिए वो भारत में रह गए। नेक्स्ट पॉइंट हमारा कहता है बड़े स्तर पर हिंसा का शिकार होना पड़ा। बहुत बड़ी हिंदू आबादी को मुसलमानों के द्वारा मारा गया, काटा गया। अमृतसर और कोलकाता में सांप्रदायिक दंगे हुए, हिंदू मुस्लिम को लेके बहुत सारे दंगे वहां पे देखे जा रहे थे। लोगों को मजबूरन शरणार्थी शिविर में रहना पड़ रहा था। लोगों को अपने बाल बच्चे, घर परिवार, जमीन जायदाद सब छोड़ के शरणार्थी शिविर में रहना पड़ रहा था। नेक्स्ट पॉइंट है औरतों को अगवा किया गया। मुसलमानों के द्वारा जबरदस्ती औरतों को अगवा किया गया, उनसे शादी कर लिया गया, उनका धर्म बदल दिया गया, कई लोगों का इज्जत खराब किया गया, मार दिया गया। कई मामलों में लोगों ने परिवार की इज्जत बचाने के लिए खुद से ही घर की बेटी बहुओं को मार डाला ताकि उनका इज्जत बचा रहे। तो इस प्रकार की चीजें आपको विभाजन के परिणाम में देखने को मिला। नेक्स्ट पॉइंट हमारा कहता है वित्तीय संपदा के साथ साथ टेबल, कुर्सी, टाइपराइटर और पुलिस भी बंटवारे हो गए। समझिए ये बंटवारा कैसा था भारत और पाकिस्तान का कि यहाँ पे चप्पल जूते भी बंटवारे किए गए थे। पाकिस्तान में गए लोगों को भारत का चप्पल भी चाहिए था। 80 लाख लोगों को घर छोड़कर उनके सीमा पार आना पड़ा, मतलब वहां से वो भारत आ गए। 5 से 10 लाख लोगों की जान चली गई, जिन्हें जान से मार दिया गया था, उनकी संख्या 5 से 10 लाख बताई जा रही है। जबकि अगर आप इसके ओरिजिनल डाटा को देखेंगे तो ये 20 से 25 लाख लोगों को जान से मार दिया गया। नेक्स्ट पॉइंट हमारा कहता है रजवाड़ों का भारत में विलय। अब रजवाड़े किसे कहते हैं? उस समय के जो राज्य के राजा हुआ करते थे, जैसे हम जम्मू और कश्मीर के राजा की बात कर ले जो हरि सिंह थे, ऐसे ऐसे रजवाड़ों का भारत में विलय कैसे हुआ इसके बारे में जान लेते हैं। स्वतंत्रता प्राप्ति से पहले भारत दो भागों में बटा हुआ था। भारत पहले क्या था, स्वतंत्रता जब तक प्राप्त नहीं था तब तक भारत दो भागों में बटा हुआ था। एक था ब्रिटिश भारत और दूसरा था देसी रियासत। इन देसी रियासतों की संख्या उस समय 565 थी। याद रखिएगा, उस समय आजादी से पहले 565 रियासतें थी हमारे भारत के अंतर्गत। रियासतों के शासकों को मानने समझाने में सरदार वल्लभ भाई पटेल जो गृह मंत्री थे, उनका अहम भूमिका माना जाता है। उन्होंने ऐतिहासिक भूमिका निभाई और इन सभी रजवाड़ों को भारत में विलय करवाया। अधिकतर रजवाड़ों को उन्होंने भारतीय संघ में शामिल होने के लिए राजी कर लिया था। किसने? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने, जो उस समय के गृह मंत्री थे। हम बात करेंगे रजवाड़ों के विलय में समस्या क्या आ रही थी। बहुत सारे रजवाड़े तो भारत के साथ विलय हो गए थे, लेकिन जो रजवाड़े विलय नहीं करना चाहते थे उनके साथ क्या-क्या समस्या आई। तो आजादी के तुरंत पहले अंग्रेजों ने कहा कि भारत ब्रिटिश प्रभुत्व से आजाद होने जा रहा है, ऐसे में रजवाड़े भी आजाद कर दिए जाएंगे और रजवाड़े अपनी मर्जी से चाहे तो भारत में शामिल हो जाएं या तो वो पाकिस्तान में शामिल हो जाएं या फिर वो स्वतंत्र रह सकते हैं, वो आजाद रह सकते हैं, ऐसा फैसला लिया गया। और यह फैसला राजा को करना था कि वो किसके साथ जाना चाहता है, वो भारत के साथ जाना चाहता है, वो पाकिस्तान के साथ जाना चाहता है या वो स्वतंत्र रहना चाहता था। ये फैसला राजा को खुद करना था। जनता की इसमें कुछ नहीं चलनी थी, इसलिए यहाँ पे समस्याएं उत्पन्न हो गया। ऐसे में देश की एकता और अखंडता को खतरा मंडराने लगा। अब जो राजा चाह रहे थे, अब जो कुछ राजा तो ऐसे थे कि न भारत में आना चाहते थे न पाकिस्तान में जाना चाहते थे, वो अलग देश की मांग करना शुरू कर दिया। तो ऐसे में क्या हुआ, अखंडता पे चोट होने लगी। अगर रजवाड़े अलग होने की मांग करते हैं और देश में अपने देश से टूटने की बात करते हैं, वो खुद का देश बनाना चाहते थे, तो ऐसे में हमारे भारत की अखंडता टूट जाती। दूसरा पॉइंट है त्रावणकोर के राजा सबसे पहले अपने राज्य को आजाद करने को कहा। अगले दिन हैदराबाद के निजाम ने भी ऐसा किया और भोपाल के नवाब संविधान सभा में शामिल होना ही नहीं चाहते। तो ये कुछ ऐसे राज्य हैं, जैसे आप याद रखिएगा त्रावणकोर है, हैदराबाद है, भोपाल है, ये सब के जो नवाब थे यही सब परेशानी उत्पन्न कर रहे थे। रजवाड़ों के विलय में पटेल जी की भूमिका को देखना बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे इतिहास के लिए, क्योंकि भारत देश के छोटे बड़े टुकड़े हो जाने की संभावना बनी हुई थी। अगर जो राजा वगैरह जो भारत में नहीं आना चाहते थे और जो पाकिस्तान में नहीं जाना चाहते थे, जो खुद के लिए एक स्वतंत्र देश का फैसला सुना रहे थे, ऐसे में तो भारत देश टुकड़े टुकड़े हो जाता। ऐसे में सरकार ने कठोर फैसला लिया। मुस्लिम लीग ने इसका विरोध भी किया था। लोगों का कहना था कि रजवाड़ों को उनकी मनमर्जी का फैसला लेने के लिए छोड़ दिया जाए, लेकिन सरदार वल्लभ भाई पटेल ने अपनी चतुराई से, चालाकी से, सूझबूझ से सभी रजवाड़ों को भारतीय संघ में शामिल कर लिया और भारत देश के अंदर उनका विलय कर लिया। नेक्स्ट पॉइंट हमारा कहता है देसी रियासतों के बारे में अहम बातें। देसी रियासत कहने का मतलब है अधिकतर रजवाड़ों के लोग जो थे वो भारतीय संघ में शामिल होना चाहते थे। अधिकतर जितने भी रजवाड़े थे, जितने भी राजा उस समय के थे, मैंने आपको ऊपर के स्लाइड में यहाँ बताया भी है कि पांच सौ पैंसठ रजवाड़े थे भारत के आजाद होने से पहले। तो ये पांच सौ पैंसठ रजवाड़ों में से ज्यादातर रजवाड़े जो थे वो भारतीय संघ में शामिल होना चाहते थे। भारत सरकार कुछ इलाकों को स्वायत्तता देने के लिए भी तैयार थी, जैसे कि जम्मू कश्मीर। हालाँकि जम्मू कश्मीर में स्वायत्तता देने के पीछे एक लंबी कहानी है, पंडित जवाहरलाल नेहरू की दोस्ती और उनकी बेवकूफी का यह एक नमूना है। इसके बारे में फिर कभी चर्चा करेंगे। विभाजन की पृष्ठभूमि में विभिन्न इलाकों के सीमांकन के सवाल पर खींचातान जोर पकड़ रही थी और ऐसे में देश का क्षेत्रीय एकता और अखंडता का प्रश्न सबसे महत्वपूर्ण हो गया था। तो इसीलिए जितने भी रजवाड़े थे उन शासकों में भारतीय संघ में अपने विलय की एक सहमति पत्र पर सबसे हस्ताक्षर कर दिया। जितने भी राजा रजवाड़े थे सबको एक संधि के दौरान भारत के अंदर जोड़ लिया गया और इसी सहमति पत्र को हम इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन के नाम से जानते हैं। अगर आपसे पूछा जाए यह प्रश्न एक नंबर में तो याद रखिएगा, पांच सौ पैंसठ रजवाड़ों को संधि करने के लिए जिस पत्र का उपयोग किया गया उसे ही हम इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन कहते हैं। जूनागढ़ की अगर हम बात कर लें तो जूनागढ़, हैदराबाद, कश्मीर, मणिपुर की रियासतों का विलय बाकी रियासतों की तुलना में थोड़ा सा कठिन साबित हुआ, क्योंकि ये राजा अकड़ू थे, ये राजा अकड़ गए, ये भारत में शामिल होना नहीं चाहते थे, लेकिन बाद में इनको भी शामिल किया गया। इसलिए सबसे पहले हम हैदराबाद के विलय से पढ़ेंगे कि हैदराबाद का विलय कैसे हुआ। हैदराबाद के शासक को ना निजाम कहा जाता था, हैदराबाद के शासक को निजाम के नाम से जाना जाता था। उन्होंने भारत सरकार के साथ नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस में एक साल के लिए यथास्थिति बहाल करने का समझौता किया। मतलब निजाम ने क्या कहा कि भाई हमारा जो हैदराबाद है और हम हैदराबाद के राजा हैं, तो हमारे यहाँ आजाद तो हो गया है भारत, बहुत सारे रजवाड़े आपके साथ विलय भी हो चुके हैं, लेकिन हमें एक साल का समय चाहिए और एक साल के बाद हम डिसीजन लेंगे। कम्युनिस्ट पार्टी और हैदराबाद कांग्रेस के नेतृत्व में किसानों और महिलाओं ने निजाम के खिलाफ आंदोलन शुरू कर दिया। इस आंदोलन को कुचलने के लिए निजाम ने एक अर्ध सैनिक बल को लगाया, मतलब सैनिकों का उस पर हमला करवाया। इसके जवाब में भारत सरकार ने सितंबर 1948 में सैनिक कार्यवाही के द्वारा निजाम को आत्मसमर्पण करने के लिए मजबूर किया। इसमें सरदार वल्लभ भाई पटेल का हाथ था। उन्होंने बड़ी चतुरता से, बड़ी चालाकी से हैदराबाद के निजाम को भारतीय संघ में विलय कर लिया था। पॉइंट हमारा कहता है मणिपुर रियासत का विलय। मणिपुर रियासत का विलय अब कैसे हुआ ये भी जानना जरूरी है। मणिपुर की जो आंतरिक स्वायत्तता बनी रहे इसको लेकर महाराजा बोधचंद्र सिंह, वो वहीं के मणिपुर के राजा थे, भारत सरकार के बीच विलय के लिए सहमति पत्र पर हस्ताक्षर किए। जनता के दबाव में निर्वाचन भी करवाया गया और इस निर्वाचन के फलस्वरूप संवैधानिक राजतंत्र कायम हुआ। मणिपुर भारत का पहला भाग है जहां पे सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार के सिद्धांत को अपनाकर जून 1948 में चुनाव किया गया था। यहाँ पे एक पॉइंट नोट के रूप में आप याद रखिएगा, मणिपुर भारत का पहला वो भाग था, पहला वो राज्य था जहाँ पे सार्वभौमिक व्यस्त मताधिकार के आधार पर वहाँ पे चुनाव हुए और वहाँ पे सरकार का निर्माण हुआ। पॉइंट हमारा कहता है कश्मीर का विलय। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेगा। कश्मीर के विलय को लेकर आपको कई सारे पॉइंट्सों को पढ़ना है। सरदार पटेल को एकीकरण के मुख्य तीन राज्य हैदराबाद, जूनागढ़ और कश्मीर द्वारा चुनौतियों का सामना करना पड़ा। उन्हीं के नेतृत्व में भारतीय सेनाओं ने हैदराबाद तथा जूनागढ़ को भारत में विलय के लिए तैयार भी किया था। पाकिस्तान की मंशा, जो कि जिन्ना के विभाजनकारी द्विराष्ट्र सिद्धांत पर आधारित थी, उन्होंने भली भांति परिचित होने के कारण सरदार पटेल की कश्मीर पर राय अन्य नेताओं से भिन्न थी। देखिए, सरदार पटेल का सोचना अलग था और पंडित जवाहरलाल जवाहरलाल नेहरू का सोचना अलग था। पंडित जवाहरलाल नेहरू के सोच के कारण ही आज कश्मीर पर पाकिस्तानियों का कब्जा है। अगर उस समय सरदार वल्लभ भाई पटेल की बात मान ली गई होती तो आज कश्मीर पूरा का पूरा भारत का होता। लेकिन ये बड़े नेता जो थे, महात्मा गांधी हो गए, ये पंडित जवाहरलाल नेहरू हो गए, ये सब कहाँ सुनते थे दूसरों की? इन लोगों को तो अपने आ, सिर्फ़ कुर्सी से प्यार था। हैदराबाद की भांति वे कश्मीर को भी सैन्य अभियान के द्वारा ही भारत में मिलाना चाहते थे। कौन? सरदार वल्लभ भाई पटेल। परंतु कुछ महत्वपूर्ण नेताओं की महत्वपूर्ण नेताओं की बात कर रहे हैं तो आप याद रखिएगा, इसमें मैं आपको पंडित जवाहरलाल नेहरू और महात्मा गांधी की बात कर रहा हूँ। इनके जो निर्णय लेने की क्षमता थी और इन्हीं के निर्णय के कारण आज पूरे कश्मीर का ये हाल हो गया। सरदार पटेल जो थे वो सदैव एक अद्भुत नेता के रूप में जाने जाते रहेंगे, जो स्वयं में राष्ट्रवाद, परिवर्तक और यथार्थवाद के लिए जाने जाते हैं। जब भी आप याद कीजिएगा, जब भी एक अद्भुत नेता का बात आएगा ना, तो सरदार वल्लभ भाई पटेल का आएगा, क्योंकि उन्हीं के कारण आज पूरा भारत जो है वो अखंड है और अखंड भारत के रूप में वो जाना जाता है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा कहता है राज्यों का पुनर्गठन। औपनिवेशिक शासन के समय, औपनिवेशिक शासन कहने का मतलब है अंग्रेजों के शासन के समय प्रांतों का गठन प्रशासनिक सुविधा के अनुसार किया गया था, लेकिन स्वतंत्र भारत में भाषाई एवं सांस्कृतिक बहुलता के आधार पर राज्यों के गठन की मांग हुई थी। आप समझ लीजिए कि जब भी भारत के बंटवारे की बात होती है तो पाकिस्तान तो बट के चला गया, वहाँ पे हम धर्म के हिसाब से बंटवारे की बात करेंगे, लेकिन भारत के अंदर राज्यों के गठन का अगर निर्माण की बात करें तो वो भाषा और सांस्कृतिक आधार को बहुलता मानते हुए किया गया था। भाषा के आधार पर प्रांतों का गठन जो है वो राजनीतिक मुद्दा कांग्रेस के नागपुर अधिवेशन जो 1920 में हुआ था, पहली बार उसी में इसको शामिल किया गया था। दूसरा पॉइंट हमारा कहता है आंध्र प्रदेश राज्य का निर्माण कैसे हुआ। देखिए, आंध्र प्रदेश में तेलुगु भाषी के जो लोग थे उनका मांग था कि मद्रास प्रांत के तेलुगु भाषी इलाकों को अलग करके एक नया आंध्र प्रदेश बनाया जाए। अब यहाँ पे बात समझिए क्या हुआ, जब भी आंध्र प्रदेश के राज्य, हमने अभी आपको बताया कि भारत और पाकिस्तान तो आजाद हो गया, लेकिन यहाँ पे आजादी हमें भाषा के आधार पे नहीं, धर्म के आधार पे हुआ। यहाँ पे हमारा जो देश का बंटवारा था भारत और पाकिस्तान का, वो धर्म के मामले में हुआ, लेकिन भारत के अंदर जब प्रांतों के निर्माण की बात आई तो वहां पे संस्कृति और भाषा को बहुलता दिया गया। आंदोलन के दौरान कांग्रेस के एक वरिष्ठ नेता पोट्टी श्री रामलीलू की लगभग छप्पन दिन के भूख हड़ताल के बाद मृत्यु हो गई। देखिए, ये एक ऐसे नेता थे जो छप्पन दिन तक कुछ खाना ही नहीं खाया, हड़ताल पे रहे और उनकी मृत्यु हो गई। और इसके बाद वहां पे बहुत हलचल मच गई। दिसंबर उन्नीस सौ बावन में आंध्र प्रदेश के नाम से एक अलग राज्य बनाने की घोषणा भी की गई। इस प्रकार जो आंध्र प्रदेश है वो भाषा के आधार पर गठित पहला राज्य बनकर आया। पॉइंट हमारा कह रहा है राष्ट्र निर्माण पर नेहरू का दृष्टिकोण। पंडित जवाहरलाल नेहरू का राष्ट्र निर्माण में क्या दृष्टिकोण था? तो नेहरू ने लोगों की क्षेत्रीय आकांक्षाओं को पूरा करने के लिए राज्य पुनर्गठन समिति की स्थापना की ताकि उनके राष्ट्र से अलग होने की संभावना कम हो जाए। अब जब राज्यों का निर्माण हो गया तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने एक समिति की स्थापना की और उनको ये संभावना, इसलिए उन्होंने, उनको लग रहा था कि कोई ऐसा राज्य उनके देश से अलग हो जाए, इसलिए उन्होंने इस संभावना को कम करने के लिए राज्य पुनर्गठन समिति की स्थापना कर लिया ताकि कोई भी प्रांत राष्ट्र से अलग ना हो। अब हम बात करेंगे राज्य पुनर्गठन आयोग था क्या। उन्नीस सौ तिरपन में केंद्र सरकार ने उच्चतम न्यायालय के भूतपूर्व न्यायाधीश फजल अली की अध्यक्षता में तीन सदस्यीय राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन किया। उन्नीस सौ तिरपन, याद रखिएगा, किसने करवाया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने करवाया था। क्यों करवाया था? कि उन्हें डर था कि आगे चल के कोई राज्य, कोई प्रांत उनके राष्ट्र से अलग ना हो जाए। इसी बात की संभावना को कम करने के लिए राज्य पुनर्गठन आयोग एसआरसी की स्थापना की गई थी। हम बात करेंगे आयोग की प्रमुख सिफारिशें, सिफारिशें क्या थी? तो त्रिस्तरीय भाग एबीसी राज्य प्रणाली को समाप्त किया जाए। केवल तीन केंद्र शासित क्षेत्र थे उस समय, अंडमान एवं निकोबार, दिल्ली और मणिपुर। बाकी को छोड़कर इन, इनको छोड़कर अब इनके लिए एक पॉइंट है, मणिपुर के साथ आपको पता है कि बोधि सिंह ने कुछ शर्तें रखी थी विलय होने के समय में, तो बाकियों के केंद्र शासित क्षेत्रों को उनके नजदीकी राज्यों में मिला दिया जाए, आयोग की पहली सिफारिश थी। आयोग उस समय के जो तीन केंद्र शासित प्रदेश था, इसके अलावा उसके बाद जितने भी प्रदेश थे उसे बोला कि भाई उसके पड़ोसी राज्यों से उनका विलय कर दिया जाए और एक राज्य के रूप में उन्हें देखा जाए। राज्य की सीमा का निर्धारण वहां पर बोली जाने वाली भाषा के अनुसार होनी चाहिए। जैसे उड़ीसा को उड़िया बोलने वाले के लिए उड़ीसा दे दो, कन्नड़ वाले के लिए कर्नाटक दे दो, तमिल वाले के लिए तमिलनाडु दे दो, तेलुगु वाले के लिए आंध्र प्रदेश दे दो, मलयालम वालों के लिए केरल दे दो, भोजपुरी वाले के लिए बिहार दे दो। ऐसी भाषा की संस्कृति के हिसाब से राज्यों का निर्माण किया गया। इसके परिणाम को जान लेते हैं। इस आयोग ने अपनी रिपोर्ट 1955 में प्रस्तुत की और इसके आधार पर संसद में राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 को पारित किया गया और देश के 14 राज्यों एवं छह संघ शासित क्षेत्रों में पूरे देश को बांट दिया गया। मतलब उस समय 14 नए राज्य बनाए गए। आपको जो आज 28 राज्य दिखाई दे रहा है, ये अभी के समय में धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते हो गया। उस समय सिर्फ और सिर्फ 14 राज्य थे और छह केंद्र शासित प्रदेश हुआ करते थे। पॉइंट हमारा कहता है संघ शासित क्षेत्र जो बाद में राज्य बन के आए। का तात्पर्य ये है कि जो केंद्र शासित प्रदेश थे जो बाद में राज्य बने वो थे मिजोरम, मतलब पहले केंद्र शासित प्रदेश था, बाद में मिजोरम राज्य बन के आया। मणिपुर के साथ भी ऐसा ही हुआ, त्रिपुरा, गोवा, ये सब जो थे वो पहले क्या थे, ये सब पहले केंद्र शासित प्रदेश थे जिन्हें बाद में वापस राज्य बनाया गया। इस प्रकार से आपने देखा class twelfth political science book number two और चैप्टर नंबर वन था। बुक का नाम है स्वतंत्र भारत में राजनीति और चैप्टर वन है जिसका नाम है राष्ट्र निर्माण की चुनौतियाँ, Challenges of Nation-Building. यहाँ पे खत्म हो गया है। आशा करता हूँ वीडियो में दी गई जानकारी आप सभी को पसंद आया होगा। जानकारी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इसी प्रकार के एजुकेशनल वीडियो आपको हमेशा प्राप्त होता रहे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।